आज मैं आपको DJ के लिए स्पिकर बता रहा हूं जो आप सिंगल भी लगा सकते हो तोप में भी लगा सकते हो यह आपको निज़रा रहा है एटिव प्रो का स्पिकर इस में आपको एटिव प्रो के लोगों के साथ यह एक्जीटीव फ्रेम आपको मिल जाती है और हाइग ड्र जिरो आपको मिल जाता है एटी प्रो आप इस फिगर देख पा रहे हैं यहां पर आप को यह इस फिगर काफी शानदर मिल जाता है तो आज इसकी अंबोक्सिंग भी में आपको कर गवता हूँगा और काफी अच्छी तरह के से आप इसकी quality को देख पाएंगे जो आपके डीजी में नई जान दे देगा और काफी अच्छी तरीके से आप इसे use कर पाएंगे तो इसमें आपको जो देखना है वो किस तरह से मैं इसे open करूँगा और किस तरह से connection करेंगे उसकी पुरी जान करेंगे आपको इस वीडियो दोगा तो यहां पर इसे unboxing करते हैं तो यहां पर दो speaker जैसे मैं मगवाए है तो यहां पर आप देख पा रहे हैं तो यहां पर इसको open कर लिया है speaker को इस तरह से यह आपको शोर है करेंगे और इसमें आपको गर्म होने की टेंशन ही नहीं रहेगी क्योंकि यह काफी अच्छी heat snacks वर्चन 2.0 को साथ है आप इसमें connection करने के लिए आपको यहां पर दो option मिल जाते हैं पोजेटिव और नेगेटिव रेड और ब्लेक में आप देख पा रहे हैं तो यहां पर इसे connection कर लेंगे और इसमें आपको आगे क्या करना है उसकी वह मैं जान करेंगे आपको इसी वीडियो को दूँगा तो आप इसको connection कर लेंगे तो इसमें आप काफी अच्छी तरीके से आप अपने प्रोग्राम में DJ की जो best mid आपको काफी channel में जाता है और हाइस के लिए क्या करना है उसकी मैं आपको जान कर दूँगा इसमें हाइस कौन से लगाएंगे इस speaker में वो भी मैं आपको पता हूँगा तो इस speaker में आपको 5 24 वाट मिल जाते हैं और इंपिडेस 8 ओम का है और फ्रेम एलिमिनियम की है वो इस कोईल आपको सारे 3 इंच की मिल जाएगी और इस speaker का वजन 11 kg है और फ्रिक्वेंसी 45 हर्च से है तो यहां पर आप देख वा रहे हैं तो यहां पर इसके connection वरी आसनी से आप कर लेंगे और इ हाइज के साथ में आप स्पिकर लगाएंगे तो आपको क्रोस ओर प्लेट के दोरह काफी शानदर आउट बूर्ट मिलेगा वह इस तरह से आप अपने speaker में इस तरह से connect कर लेंगे और यहां पर मैं हाइज बता रहा हूँ आपको 80 प्रो की है जो साड़े 400 आप देख वा रह काफी अच्छी तरीके से आप इसको काम में ले पाएंगे और इसकी जो क्वालिटी बनेगी काफी शानदर बनेगी DJ बजाने में आपको मज़ा आ जाएगा और इसमें hitting problem भी नहीं है और क्रोस ओर प्लेट के द्वारा काफी शानदर आउट बनेगा तो यहां पर आप आप लगते हैं तो आपको बहुत ही ज्यादा आनंद आएगा और जो क्वालिटी शानदर बनेगी वह भी काफी शानदर बनने वाली है तो इस तरह से आप देख वा रहे हैं यहां पर मैंने इसे निकाल लिया है और इसको आप स्पिकर में लगाने के लिए एड़ करेंगे तो यहां पर आप देख वारे हैं यह इसके लूप दिख रहा है इस तरह से इसे ऑपन कर लेंगे लिए दो पॉइंट में जाते हैं जहां पर आप अपने वायर को डाइट कर लेंगे और उस तरह से आप चला पाएंगे क्योंकि इसमें आपको सॉल्डिंग करने की ज़रूत नहीं रहेगी और इसमें काफी हासनी से आप लगा पाएंगे पर इते हैं और यहां पर आपको next в बयर काषिज रही है इसमें भी आपको lumin करहां लेकर आहां पो सॉल्डिंग को इस आप anna को लेकर उनको आपको इस्पिकर में और आपके में लाइन आ रही है उससे लेकर आपको अपने क्रोस ओवर में वायर लगाने रहेंगे वह इस तरह से आप अपने इस्पिकर में दोनों को लगा लेंगे इस्पिकर को और अपनी एचेव को लगा कर आप काफी आचानी से इसके आपके साउंड की बनेगी वो काफी अच्छी बनेगी क्योंकि इस स्पिकर 555 वाट का है और इंपिडेंस 8 होम का है और इसकी फ्रेम एलिमिनियम की है तो गर्म होने की संभावना कम रहेगी और इसको लाइन मेंच के साथ आप कम्प्लिट एम्प्लिफायर से चलाएंगे तो आपको अलग-अलग केटिगी काफी साथ यूडियो में जाएंगे तो आप इस स्पिकर को काम में लेकर अपने डीजे में काफी नया अहसास अन्वोग करेंगे क्योंकि साउंड क्वालिटी बनने वाली काफी अच्छी बनने वाली है और मैं खुद भी इसे काम में ले रह इस अन्वोप जह बनने वाली काम में ल bersभवाल इसे काम में लावली है